हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F14 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने है ना मोबाइल मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है रीसेट, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। तो आपको नीचे की साइड में यहाँ पे लिखा हुआ आएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आपको जो है मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा छोटा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करने के लिए आपको है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको ऊपर की साइड एक कनेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ही थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको ना रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है, ठीक है। आपका नीचे एक पेज आएगा रीसेट एपीएन सेटिंग का, इसमें आपको ना नीचे रीसेट पे टैप करना है, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default. इस तरीके से आपको मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट पहले चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना यह है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पर टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताया सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।